हाय फ्रेंड्स, स्वागत करता हूँ आप सभी का मैं अपने यूट्यूब चैनल में। Bihar राज्य पथ परिवहन निगम की तरफ से Bihar की नई भर्ती आ चुकी है। बहुत ही अच्छी Job है यहाँ पर, जो कि Bihar राज्य के अंतर्गत निकाली गई है भर्ती और आपको Bihar में ही लोकेशन मिलेगा, पटना में ही। तो देखिए क्या पर यहाँ पर कि कहाँ से निकली है वैकेंसी। तो वैकेंसी जो आई है फ्रेंड्स, ये आई हुई है Bihar राज्य पथ परिवहन निगम प्रधान कार्यालय पटना, जो कि टंकक कंप्यूटर यानी कि आपको कंप्यूटर पर टाइपिंग करना है, उसी का वैकेंसी यानी कि टाइपिस्ट का वैकेंसी है कंप्यूटर पर, जो कि संविदा के आधार पर होगी और जो भी इच्छुक उम्मीदवार है वो आवेदन कर सकते हैं। शुरू में जो है नियोजन की अवधि होगी एक साल की, लेकिन इसको टाइम पे बढ़ाया जाएगा अगर आपका कार्य संतोषजनक रहा तो। ठीक है, तो उसका देखते हैं आगे क्या है अपडेट। पद का नाम है फ्रेंड्स टंकक यानी कि टाइपिस्ट कंप्यूटर का। कुल जो फ्रेंड्स थर्टी फाइव पोस्ट है, जो कि बहुत ही अच्छा यहाँ पर नंबर है, तो इसमें सोचना नहीं है, जो लोग आप लोग जो है ज़रूर फॉर्म भरिएगा। मानदेय की बात करें तो पंद्रह हज़ार पाँच सौ पर मंथ आपको मिलेगा मानदेय। इसमें जो है आपके पास इंटरमीडिएट पास है तो अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन साथ में ए डी सी ए की advance diploma in computer application का प्रमाण पत्र होना चाहिए और साथ में ही आपको कंप्यूटर में हिंदी टाइपिंग पच्चीस वर्ड पर मिनट और अंग्रेजी टाइपिंग तीस वर्ड पर मिनट आना चाहिए एक रुचि के साथ में। और साथ में ही पत्र एवं टिप्पणी प्रारूपण का ज्ञान, यानी कि जो फाइल वगैरह लिखते हैं टिप्पणी वगैरह का ज्ञान होना चाहिए। और साथ में दो वर्ष का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। Bihar राज्य पथ परिवहन निगम के कार्य अनुभव को प्राथमिकता दी जाएगी, यानी जो पहले से काम कर रहे हैं उसको जो है प्राथमिकता मिलेगी। बाकी अगर दो वर्ष का अनुभव है तो आप दे सकते हैं कहीं का भी, यानी कि ये पाँच पॉइंट आपके पास होना चाहिए तभी आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। सभी यहाँ पर ज़रूरी है। तो चलिए देखते हैं आगे क्या है। और जो इच्छुक उम्मीदवार हैं, आवेदन पत्र, अपने बायोडाटा और सभी प्रमाण पत्र की सौ अभिप्रमाणित प्रतिनिधि की सेल्फ अटेस्टेड, आपको खुद का साइन करके, और साथ में क्या है कि हाल का यानी कि रिसेंटली खिंचा हुआ दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, सब कुछ को आपको कहाँ भेजना है, निगम मुख्यालय परिवहन भवन, वीरचंद पटेल पथ, पटना। ये आप जो है सत्रह नवंबर 2022 के शाम के तीन बजे तक खुद जाकर ऑफिस में जमा कर सकते हैं या इसको निबंधित यानी कि रजिस्ट्री पोस्ट से इसको भेज सकते हैं। हम बात करते हैं उम्र सीमा की, तो आवेदक की उम्र एक नौ दो हज़ार बाईस को अधिकतम जो है अनारक्षित के लिए पुरुष चालीस से अधिक नहीं होना चाहिए। पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग महिला पुरुष के लिए फोर्टी थ्री ईयर्स, अनारक्षित में महिला के लिए फोर्टी थ्री ईयर्स और एस सी एस टी पुरुष महिला दोनों के लिए फोर्टी फाइव से <clears throat> अधिक नहीं होना चाहिए। ठीक है, अब जो है टंकक यानी कि कंप्यूटर के लिए जो अनारक्षित या आरक्षित पद का विवरण यहाँ पर दिया गया है।
अनारक्षित में नौ पद है, पाँच पद महिला के लिए है, थर्टी फाइव परसेंट आरक्षण के अनुसार। और यहाँ पर पद का यहाँ पर दिया गया है कैटेगरी वाइज, इसको देख लीजिएगा। कुल थर्टी फाइव पोस्ट है, ठीक है। अब जो है यहाँ पर अगर आपके पास क्रीमी लेयर वगैरह का जाति प्रमाण पत्र वगैरह है तो उसको संलग्न करना है। आप Bihar के निवासी हैं तो उसको संलग्न करना है। और साथ में क्या देना है आपको, जो फॉर्म भरिएगा, ये देखिए एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है, पाँच नंबर, आपको जाना है जो आपके बगल में जो भी सिविल कोर्ट वगैरह है वहाँ जाना है और आपको एक बनवाना है शपथ पत्र। क्या बनवाना है कि आपके खिलाफ थाना में कोई भी आपराधिक वाद नहीं है, निगरानी वाद नहीं है, विभागीय कार्रवाई नहीं है या कोई भी आरोप आप पे लंबित नहीं है। ये आपको सिविल कोर्ट में जाके नोटरी से शपथ पत्र बनवाना है और वो भी आपको फॉर्म के साथ में अटैच करके देना है ये, ठीक है, तभी आपका फॉर्म स्वीकृत होगा, इसको ध्यान रखिएगा। और जो है आवेदक का जो फॉर्म प्राप्त होगा विभाग को, उसका जांच के बाद चयनित उम्मीदवार को यानी कि सिलेक्शन प्रोसेस हेतु बुलाया जाएगा। और सिलेक्शन प्रोसेस में क्या यानी कि एग्जाम क्या होगा, पहले आपका सीबीटी होगा यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और उसमें किस तरह का क्वेश्चन पूछेगा अभी यहाँ कुछ क्लियर नहीं है। बाकी अगर जो आता है तो मैं आपको वीडियो बना के ज़रूर दूंगा इन्फॉर्मेशन। उसके बाद टाइपिंग होगा हिंदी इंग्लिश का और उसके बाद इंटरव्यू भी होगा, ठीक है। तो ये सब <coughs> बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और जब आपका नियोजन होगा उस समय आपको और सैनिक शल्य चिकित्सक यानी कि जो आपके जिला का सीएस है उसका द्वारा बना हुआ होना चाहिए स्वास्थ्य प्रमाण पत्र, तभी आपको लेगा। वो आपको दिखाना पड़ेगा कब, जब आपका चयन हो जाएगा तब, यानी कि लास्ट में जब ज्वाइनिंग होगा तब, ठीक है। वो बात की बात है, पहले आप इसको फॉर्म को भरिए, पहला काम, ठीक है। तो मैंने आपको पूरा एक एक पॉइंट बता दिया है, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और फ्रेंड्स, आवेदन पत्र का फॉर्मेट कहीं नहीं है। <coughs> आवेदन पत्र आपको कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, आप मेरा नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिए, आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। मैं आपको डाउनलोड लिंक भी दे दूंगा कल तक के वीडियो में, ठीक है। बस आपको चाहिए तो आप कमेंट कीजिए कि सर मुझे आवेदन फॉर्मेट चाहिए, मैं कल तक तैयार करके वीडियो बना के ला दूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.